हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो ट्रेड फॉर्वेल ट्रेडिंग एकडमी आज हम लोग कुछ ओवाइडेटा का सिक्रेट देखने वाले है जैसे हमने ओवाइडेटा सेरीज चालो किया हुआ है ओवाइडेटा के हम लोगे लाइव सेशन भी देखे तो आपको क्या करना है आज ह इंडिया.com option chain analysis के पास आना है और उसे के साथ आपको निफ्टी का या चार्ज भी ओपन करके रखना है पहले हम option chain के बारे में डिसक्स करेंगे है हमने देखा था कि option chain में ये दो पार्ट काफी important है और एंड चेंजीन हुआ है वाए और एंड चेंजीन हुआ है और इस कॉ का नजरिया अलग है विट आस पर माई टेक्निक में चेंजीन हुआ है दूरिंग दे इंट्राडे देखता हूं और इंड जैसे दे फिनिश होते जाता है थ्री ओकलॉक के बाद में नेक्स डे प्रेडिक्शन के लिए हुआ यूस करता हूं और इंट्राडे मुमेंट के ल जैसे मार्केट ऊपन होता है 9 15 को मार्केट ऊपन होता है बट आप वह डेटा चलो करोगे 9 30 से 9 30 doak बार देखोगे 9 45 को एक बार देखोगे 10 o'clock को एक बार देखना हुआ ठीक है तो इस त्री इंटरवल में मतलब 15 15 मिनिट के 3 इंटरवल में आपको देखना है निए क्या करना है call sets and put sets है तो call sets में change in ova में highest value कौन सा है वो आपको note down करके रखना है तो change in ova में call sets में highest value change in ova यह 80,000 है ऐसे दो values मुझे find out करना है that is 17,900 and second है 66,000 that is 18,000 यह notation आपको 930 को note down करके रखना है कि 930 को 17,900 में 80,000 था 18,000 को 67,000 था same as put sides में highest कौन सा है वो आपको देखना है तो यहां पे तो यह की देख रहा है at the money वहला 60,000 और उसके बाद में देख रहा है 39 तो मतब 17,900 और 17,700 यह ऐसे दो मैंने फ्रेक्टर भी माप करके put side के change in हुआ है यह एक बार आपने 930 पे किया फिर page को refresh करो और 945 को एक बार note down करनो पिर से page refresh करो फिर 10 o'clock को note down कर करो तो 930 को एक आपका notation होगा कि change in होगा 930 को कौन से 2 strike price में highest था and put side में कौन से 2 strike price में highest था same notification आप 945 को note down करोगे same 10 o'clock को अभी this is not the life तो just मैं record नहीं किया है तो आप ऐसे 3 interval times में record करके रखोगे and then you will notify कि कौन सा strike price average में फिर वो तीनों का average निकालो total में change in होगा average कैसे निकालते हैं पता है सबको divide by 3 करके and कौन से strike price common आता है वो देखो तो यह आपको 930 तक 930 से लेके 10 o'clock तक करना है फिर वहाँ पे 3 important parameters काफी important है वो आपको देखना है change in oi coi जिसको मैं बोला हो change in oi call side का and coi put side का यह दो combinations काफी important होता है अगर either three different condition होगा कि coi call side का change in open interest जो भी कुछ है वो greater है मतलब call side में heavy writing हो चुका है as compared to put side इसका मतलब होगा कि market bearish market will be bearish second अगर यह condition रहा कि call side less है put side से तो market मतलब put side का writing बहुत ज्यादा हुआ है तो अगर वैसा scenario रहे है तो market रहेगा bullish कि इस बेसिक कि अगर एक्वाल है एप्रॉक्सिमेटल तो समझ जाने का market sideways है तो यह conclusion आप तिल 10 o'clock तक त्री इंटरवल के साथ दो श्राइक प्राइस के साथ हमने किया कि कहा का call राइटिंग जादा है कहा का put rating जादा है उनका total किया और फिर मैंने अप्रॉक्सिमेटल डिसाइड गिया कि 10 o'clock कौन ग्रेटर है कौन लेसर है अगर call राइटिंग ग्रेटर है तो मार्केट ग्रेटर है तो मार्केट बुलिश रहेगा और अप्रॉक्सिमेटल तो मार्केट साइड हो यह 10 o'clock तो हमको करना आफ्टर डैट क्या करना है इसमें हम लोग प्राइस एक्षिन को मिक्स करें इस वन अप टेक्निक की जो डेली आपको मिनीमम थाउजन से लेके 5000 तर का प्रॉफिट ईजी ली देखे जा सकते डिपेड़न ओप्शन या फ्यूचर आप करोते उसके साथ तो आप क्या करोग तो अगर मैंने यहां पर बता है तो मैंने यह चैन अक्लॉक तक कर लिया लिया है कि 10 o'clock को मैंने मार्किंग कर लिया इं 10 o'clock को मुझे ऐसे पता चला कि चेंज इन होआ है लेटर से हम लोग फ्राइडे का यह एक्जामपल देखेंगे कि चेंज इन होआ है कें सी साइड का ग्रेटर है फिस इसका मतलब मार्केट बेरिश रहेगा यहां के लिए देख रहा हूं तो यहां पर rejections candles के लिए मैं देखूंगा कि यहां पर rejections लेके नीचा है तो यहां पर मैं पूट ले लू यहां फिर मार्केट यहां पर breakdown कर ले और फिर यहां पर मैं पी ले दोनों में से कोई भी एक चीज़ आप कर सकते हैं पूट के लिए always work for the ATM और इंदमनी ही आपको work करना है not for the out of the money मतलब यहां पर आप अगर आप पूट को देखना है तो 17,900 का पूट आप देख सकते हैं तो आप क्या करोगे फिर अभी यह work करोगा फिर यह मैंने मार्क कर लिए फिर देन यू कन शिफ्ट तो 5 मिनिट स्कैंडल और देखना है कि 5 मिनिट स्कैंडल वहां पर कहां पर rejections देके डाउन आ रहा है यहां पर अभी देखो यह मार्केट अब जा रहे है बट आपने नोटिफाइ कर लिया रहेगा कि अल्डेडी मार्केट इस इन दो वेरी साइट तो जितना भी यहां पर पूट ले सकते हो यह अधर वाइस यहां पर और एक प्रो टेखनीक में बता रहो जो मैं वारे ट्रेनिंग क्लास में बता रहो कि यहां पर यह भी एक तरीका बता है यह करने का तो फिर एक्जाक्ली कैसे करता है वो हम लोग हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी बताते हैं तो लेंटायर ओप्शन बेसिक टो एडवांस तो हमारा अभी ओप्शन का कोस चालू हो रहा है 11th of September से you can join that course अल्सो जाप है जाप हम बे जैसे थे रीड़ान ब्रेक डाउन और यहांपे यह ठीलैन ब्रेक डाउन होगा यहांपे यह ब्रेट्राइन ब्रेक डाउन व्यूफा यह है तो आफ्टर गपने स snippet 119 30 फीवा मैंने क्योंकि market sentimental bearish है कहां से depending upon oi data जो मैंने 10 o'clock तक mark करके रखा था क्योंकि market में जो volatility और जो oi data रहता है morning का 10 o'clock तक का बहुत important factor यह first phase रहता है and second phase जो भी कुछ है वो after 1232 2 o'clock के बीच में जो oi data change होता है वो तो यह 10 o'clock से जो कुछ change हो रहा है वो till 12 o'clock तक हम आप्लाइ कर सकते हैं तो यह before in between 10 to 12 के बीच में यह trade खतम हो जाते है आइदर अपर side आप पी ले सकते हैं जैसे lower break होगा तो भी आप पी ले सकते हैं तो one can take यह advance entry है यहाँ पे आप यह जैसे candle breakdown होगा one can take a put का trade यह आपको first target record second target इसमें breakdown होने के बाद ठीक है तो let's see देखते हमने तो यहाँ पे 17,900 का put हम buy करेंगे कभी 1040 के बाद तो यह 1040 का candle जो भी कुछ है यहाँ पे आपको मैं बता दू 1040 यहाँ पे candle है तो यहाँ पे आप put buy कर सकते हो यहाँ पे just मैं करना तो वीडियो में ने डाला हुआ है तो जब तक price मेरा put का वीडियो के ओपर नहीं आता you can use three minutes or five minutes so you can enter here यहाँ पे ले सकते हैं this will be your stop loss and देखो market ने क्या मस्त में reaction दिया है तो यहाँ पे आपका इंट्री होबा that is 170 पे and 240 तक चला गया था let's see further क्या हुआ हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे यहाँ पे आपको पता चलेगा हमारा इंट्री यहाँ पे आ गया और यह जो भी कुछ डोजी का हाय था that will be your stop loss so have a patience for that and देखो यह आपका यहाँ पे मेरा इंट्री लिया और यहाँ पे मेरा फॉर्स टार्गेट आ गया is that clear and जैसे यह सेकेंड ब्रेकडाउन होगा वनके इंट्री का नेक्स इंट्री यह आपने एक लॉट अगर अगर एड किया तो आप वहाँ पे वोल्ड भी कर सकते तो like that वे में प्रो ट्रेड इंट्री करते प्रो ट्रेडर का इंट्री जिनको ब्रेकडाउन का करना है वो लोग इंट्री यहाँ पे लेंगे यह चांडल यह जो भी कुछ मेरा फॉर्टे फाइंनिट्र का का लो थए उसके नीचे मेरा 5 मिनिट्स का केंडल क्लोश होना चाहिए और मेरा ओवाडेट बेरिश होना चाहिए अगर बुलिश है तो वह अपर से तो यह कितने बज़े हुआ 1140 तो आप देख सकते है 1140 को मेरा इंट्री आएगा यह यहां पर मेरा इंट्री आए यहां था 180 का यह यह केंडल पर मेरा इंट्री था 180 का और आप देखोगे वह भी 240 तक गया थे यहां से 45 मिनिट का हाय यहां ब्रेक डाउन पर इंट्री ले सकते हैं यह जो लो ब्रेक होता है उसके ओपर भी आप इंट्री ले सकते हैं काफी बहतर इंच ट्रेड मिलता है ट्रस्ट मी आप इजीली यहां पर 500 तू 5,000 रुपीस डिपेंडिंग अपन यॉर माजिन आप ऑप्शन में कर रहो फ्यूचर में कर रहो आप इजीली कमा सकते हैं यह तो इससे डाउन आ है आप यहां पर देखोगे कि 17,000 870 मतलब 870 से 790 मतलब अलमोस्ट 80 तो 90 में भी कर रहो तो भी 50 पॉइंट्स मिलता है यहां पर 45 मिनिट्स का कैंडल में मांक डाउन करूंगा मैं ओवा इटा के पास जाओंगा एंड डिपेंडिंग अपन आट स्टाटेजी आप डेली वरक आउट करोगे यह 45 मिनिट्स का कैंडल का हाई चला गया यहां पर ओवा डिटा आपके साथ होना चाहिए ओवा डिटा वो भी चेंजिन हो है वो अगर आप त्री डिफरेंट इंटर्वल के साथ देखते हो तिन आट विल गिव दो बच बेटर ट्रेट्स एंड डाट विल बी दर रॉकिंग ट्रेट्स टीक है तो ऐसे ही बहतरीं ट्रेट्स जानन प्रेसे कमा सकते हो ठीक है तो एक बात में डिस्क्रेमर दे दू कि आपको अगर ऑप्शन में ट्रेड करना है तो आपको वा डेटा देखने आना ही चलिए श्पेशले निफ्टी एंड बैक निफ्टी विदाउट ऑप्शन ड्रीडिंग अगर आप वाडेटा में ट्रेड निफ्टी वांक निफ्टी में ट्रेड कर रहा तो तो आट विल भी ताप वेरी वेरी रिस्की तो आपका कैपेटल पूरा साफ हो सकता है तो बेटर तो आप अच्छे से नॉलेज लेज़े नॉलेज लेके ही आप ट्रेड कीज़े अगर यह वीडियो आपको अच्छा झाल